हेलो welcome, नमस्ते सबको, बहुत बहुत welcome है जी। और #LiveWithMohit start हो चुका है इतने टाइम बाद, कितने गिनो तो 1 2 3 हफ्ते। यार बड़ी अजीब सी बात है, मैं जब पता है इतने दिन बाद लाइव आता हूँ ना, मेरे को ऐसा लगता है मैं लाइव जाना ही भूल गया। मतलब कैसे क्या करते हैं क्या बोलते हैं, बड़ा अलग सा लगता है। तो आज का पहला हाय आया है मुझे एक बार मलची सुपारे से। हाय मलची सुपारे, how are you? Kanak Prasad कह रहे हैं hi hi Kanak Prasad, hi Prateek Sarkar, hi Tanvi Tarani, hi Neha Dubey, Margi Jani कह रही हाय हाय नेहा, हाय मार्गी। देखो इतना इतना वियर्ड होता है जब आप बहुत टाइम बाद लाइव आते हो ना, बड़ा अलग सा लगता है। मित्तल कटारी कह रहे हैं हेलो मोहित जी, हाय मित्तल। प्रतीक सरकार कह रहे love you sir, I love you too भाई। तो अभी तुम सब लाइव आ जाओ। उसके बाद में जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले एक पोस्ट करी थी जिसमें कैसे हो मोहित पूछ रही नेहा, मैं एकदम अच्छा हूँ नेहा। हाय शीला, हाय अभिषेक भाई, तानिया, हाय तानिया। तानिया पूछ रही कैसे हो, मैं एकदम अच्छा हूँ। अर्शी आलिम कह रहे hey love, finally you're here, missed you madly. बस यार मैं ही समझ ले कुछ मेरे वो एक दो विजडम टूथ आ रखा था, उस वजह से मैं नहीं आ पाया लाइव। उसके बाद में फिर थोड़ी सी तबीयत इधर उधर हो गई थी, तो मैंने कहा रेस्ट करेंगे। उसके बाद थोड़ा गले का कुछ <laughs> इश्यू, तो मैंने कहा इसको भी रेस्ट दो, आराम से बढ़िया सब कुछ क्लियर कर करके ही अपन आगे बात बढ़ाएंगे। चित्रांश पूछ रहा है क्या खाया आज? मत पूछ चित्रांश, वही दाल रोटी मेरी फेवरेट, पर मैंने क्या है दाल बाटी मिस कर रहा हूँ, और तू वहाँ पे <laughs> मैं जानता हूँ तू क्या खा रहा होगा वहाँ पे। सयानी दास कह रही hello hello Sayani, hi Salisha Roy Patra, I love you too. और नेहल रवि तिवारी कहने thank you so much for liking my comment, you are most welcome Nehal. तो अभी अब जब सब लाइव आ चुके हैं, तो जैसा मैंने कहा कि अभी थोड़ी देर पहले मैंने एक पोस्ट करी थी जिसमें मैंने तुम सबसे पूछा था कि एक कमेंट करो, कोई भी क्वेश्चन तुम्हें पूछना है ना मुझसे वो कमेंट करो। तो बहुत सारे क्वेश्चंस तुम सबने पूछे मुझसे, कुछ कुछ ने नहीं भी पूछे, कुछ अलग से ही पूछे। तो उन सब का अभी मैं आंसर दूंगा। मैं एक एक करके, मेरे साइड में यहाँ पे मेरा लैपटॉप पड़ा हुआ है, तो वहाँ पे मैं आप सबने जो जो कमेंट्स दिए ना उस पोस्ट पे, उन सबके एक एक करके आंसर देता हूँ। उन क्वेश्चंस के बाद में अगर और भी कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस है जो भी आप मुझसे पूछना चाहते हो तो अपन यहाँ पे आपको जवाब दे देंगे। और गाने वाने तो गाने ही है, उसके लिए मैंने यहाँ पे <laughs> अपना भाई गिटार भी रखा हुआ है। तो पहले कुछ क्वेश्चंस के जवाब, उसके बाद में अगर आप सबको कोई भी क्वेश्चन पूछना है तो आप पूछ सकते हो, फिर मैं भी आपसे क्वेश्चंस पूछ लूँगा। <laughs> वाह यार, मैं बता रहा हूँ यार, बड़ा वो क्या है, मुझे थोड़ा सा टाइम लगेगा घुलने मिलने में, घुल मिल घुल मिल लौंडा होने में, क्योंकि अभी मैं 3 हफ्ते बाद लाइव चैट कर रहा हूँ, तो मेरे को बड़ा ऐसा लग रहा है कि पता नहीं क्या ही कर रहा हूँ मैं, मतलब बहुत बड़ी बात लग रही है। तो अभी क्वेश्चंस पेश करता हूँ मैं, आपको भी पता चलेगा कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछे हैं सबने। तो सबसे पहले काम कि इसको रीलोड कर लो। पता नहीं अभी 10-15 मिनट पहले क्वेश्चंस पूछे थे वो वाला पोस्ट है, तो अभी रिसेंट जो क्वेश्चंस पूछे होंगे वो सारे भी दिख जाएंगे। प्रांजलि कह रही है प्लीज़ सिंग कुछ इस तरह। बिल्कुल प्रांजलि, अपन गाएंगे गाएंगे, लेकिन उससे पहले कुछ क्वेश्चंस मैंने देखे थे, तो एक बार उन क्वेश्चंस के रिप्लाई कर दें अपन। इससे पहले वाली पोस्ट में क्वेश्चंस पूछे थे आप सब नहीं, तो मैं रिप्लाई कर देता हूँ। तो मेघा अग्रवाल ने पूछा है प्यार क्या है फॉर you. अच्छा वाह यार, ये तो मतलब बड़ा फिलोसॉफिकल सा बहुत ही शानदार सा क्वेश्चन है वैसे तो। प्यार क्या है फॉर you, प्यार क्या है फॉर you, ठीक है। तो मेरे लिए प्यार मेघा एक बहुत ही ब्यूटीफुल सी स्टेट ऑफ इमोशन है, और एक अलग स्टेट है जब आपके इमोशंस, आपके थॉट्स एक अलग वे में फ्लो करने लग जाते हैं। और ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ किसी एक इंसान को या कुछ इंसानों को ही प्यार करता हूँ। मैं एक चीज़ में मैंने नोटिस करी है कि हर एक चीज़ में, हर एक कण में, हर एक दाने में आप अपने प्रेम को देख सकते हो। आप मेरे प्रेम मेरे कृष्णा जी हैं और मैं उन्हें बहुत प्रेम करता हूँ। और मुझे ऐसा लगता है कि हर किसी में कान्हा जी हैं, हर किसी में उनका एक अंश दिखता है मुझे। कई बार कागज़ के टुकड़े को देखकर भी मेरे को ऐसा लगता है कि मतलब इनमें भी कृष्णा जी हैं। और उस कागज़ के टुकड़े को भी मैं बहुत प्रेम से देख सकता हूँ, उतना ही प्रेम से जितना मैं कान्हा जी की मूर्ति को देखता हूँ या कान्हा जी को सोचता हूँ या आप सबसे बात करता हूँ, आप सबको प्यार करता हूँ। तो मेरे लिए प्यार बहुत ही एक वाइड चीज़ है, बहुत लिमिटेड नहीं है कि किसी एक इंसान या कुछ इंसानों को ही करना है या गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाला प्यार। मेरे लिए प्यार बहुत बहुत ही विशाल सी चीज़ है, बहुत ही लिमिटलेस चीज़ है। और मैं अगर उस कागज़ के टुकड़े को उस प्रेम से देख सकता हूँ, उस प्यार से देख सकता हूँ जैसे मैं कान्हा जी को देखता हूँ, तो मैं आपको तो कितनी प्यार से देखूँगा, वो मतलब क्वेश्चन ही नहीं है। तो मेरे लिए प्यार ये है। और यार तो बहुत ज़्यादा एक अलग सा क्वेश्चन हो गया। हाँ, राशि मौर्य कह रहे प्लीज़ सिंग वही सॉन्ग, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। अरे यार वही सॉन्ग तो थोड़ा टाइम किस बाद में गाते हैं ना, मतलब वही सॉन्ग तो अभी रिलीज़ होने वाला है। शानदार सी बात है, वही सॉन्ग का ऑलमोस्ट डेट फाइनल हो चुकी है शूट की, और हम 10 मार्च को शूट करने वाले हैं मोस्ट प्रोबेबली। Let's see क्या होता है। और प्रथम परदेशी ने एक क्वेश्चन पूछा है मुझसे कि who is your role model in life and why. भाई प्रथम है ना, बहुत ही स्ट्रेंज सी चीज़ें हुई थी मेरी लाइफ में। मैं कभी भी ना किसी एक इंसान को रोल मॉडल नहीं मान पाया, लेकिन मैंने मेरी लाइफ में जितने भी लोग आए ना, मैंने उन सब से सीखा है। तो आप कह सकते हो मैं अपनी लाइफ में जितने भी लोगों से मिला वो सब मेरे गुरु थे, सब मेरे किसी ना किसी तरह से रोल मॉडल थे। किसी ना किसी की कोई बात मुझे बहुत पसंद आती, किसी ना किसी की कोई और बात मुझे पसंद आती है, और मैं सबसे सीखता रहता। तो एक तरह से मेरी लाइफ के जितने भी लोग मुझे मिले वो सब मेरे रोल मॉडल्स हैं। I have learn from all of them. तो ऐसा सा है रोल मॉडल की बात। तो मानसी कह रही love you Mohit, I love you too Mansi. और सलीशा कह रही है प्लीज़ सिंग गुलाबी आंखें। अरे बिल्कुल यार, लेकिन अभी मैं चाहता हूँ मैं आप सबसे और बात करूँ। आपकी कोई भी क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं, जब तक मैं जो मेरी इस लाइव चैट से पहले की जो पोस्ट थी उसमें कुछ क्वेश्चंस लोगों ने पूछे तो उनका रिप्लाई करता हूँ। मित्तल कटारिया कह रहे हैं your favourite singer, who is your favourite singer. तो मित्तल कटारिया मेरे फेवरेट सिंगर मेरे क्या चेंज होते रहते हैं यार। तो मेरा एक टाइम पे उदित नारायण जी मेरे को बहुत पसंद थे, और अभी मेरे फेवरेट करंट फेवरेट चल रहे हैं अरिजीत सिंह, मेरे को उनकी आवाज़ बहुत पसंद है। और जुबिन नौटियाल भी यार बड़ी प्यारी आवाज़ लगती है उनकी मुझे। तो ये अभी दोनों मेरे बहुत फेवरेट सिंगर चल रहे हैं। और मेरे फेवरेट्स क्या है थोड़े बदलते रहते हैं, मतलब कभी कोई फेवरेट कभी कोई फेवरेट ऐसा। और अच्छा, और कोई क्वेश्चन अगर तुम्हें पूछना है तो तुम पूछ सकते हो, कमेंट कर सकते हो क्वेश्चन। और मैं नहीं तो मेरी जो पोस्ट है ऐसे जस्ट अभी एक घंटा पहले मैंने पोस्ट करा था कि तुम्हें कोई भी क्वेश्चन पूछना है तो तुम पूछ सकते हो, तो वो क्वेश्चंस मैं रिप्लाई कर रहा हूँ। फरहत अहमद कह रहे हैं आपका नेक्स्ट प्रोजेक्ट क्या है? तो फरहाद भाई अपना नेक्स्ट प्रोजेक्ट है वहीं स्टोरी सॉन्ग, और वहीं स्टोरी सॉन्ग आने में थोड़ा सा ही टाइम और लगेगा, उसका पूरा ऑडियो बन चुका है। मैंने कुछ कुछ लाइनें आप सबको सुनाई भी थी और डिफरेंट लाइव चैट्स में, कभी इंस्टाग्राम पे कभी फेसबुक पे। तो वहीं स्टोरी सॉन्ग है अपना, और उसके बारे में आपको जल्दी से ही आपको अपडेट्स मिलती रहेंगी और I am sure कि आपको बहुत पसंद आएगा। भारत देवू कह रहे हैं भाई when is your marriage, ये उनका क्वेश्चन है। तो अरे यार भाई अभी नहीं, अभी कोई प्लान नहीं है, अभी तो अपन को बहुत सारे गाने कर देने हैं और बहुत सारे काम कांड करने पहले, तो उसके बाद में शादी वाला कांड भी करेंगे, लेकिन अभी उसमें बहुत टाइम है। राधा आनंद कह रहे हैं Mohit when you will come UP Bareilly. I hope Radha कभी मैं जल्दी आऊँ, यूपी बरेली में अभी तक आ नहीं पाया हूँ एक बार भी, तो let's see, let's hope जल्दी आऊँ। तान्या गिरी कह रही हेयर कट करवा लो। अच्छा ये क्वेश्चन नहीं था तान्या, मैं अभी क्वेश्चन चाहता हूँ तुम सबसे, तो तुम सब कोई भी क्वेश्चन तुम्हारे मन में आ रहा है तो तुम पूछ सकते हो। प्रीति कह रही है आपके इस क्यूट से स्माइल का राज क्या है? तो मैं यही कह सकता हूँ कि मेरे मॉम डैड से ही आई है स्माइल, तो जो भी है उन्हीं का ही दिया हुआ है यार। तो ये तो भाई ये तो मॉम डैड, रीज़न और राज दोनों मॉम डैड है मेरे। ईशानी नामदेव कह रहे अरे वाह मज़ा आ गया, अच्छा नया फ़ोटोशूट नहीं किया आपने? नहीं यार अभी तक फ़ोटोशूट तो नहीं किया, लेकिन शूट ज़रूर होने वाला है अपने वहीं स्टोरी सॉन्ग का। और अगर आपको मेरे जितने भी स्टोरी Songs हैं वो सुनने हैं आने वाले भी और जो भी आ चुके हैं, तो आप मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, तो वो है Mohit Gaur नाम का ही। तो तानिया कह रही है दोबारा कब मिलेंगे? जब भी मैं कोलकाता आऊँगा तानिया तो पक्का ज़रूर मिलेंगे। और तो अब मैं क्वेश्चन देखता हूँ यहाँ पे, मेरी पोस्ट जो पहले की है उसमें और भी क्वेश्चंस पूछे हैं। इस्लाम खान कह रहे हैं आज मैं आपकी बचपन की बातें सुनना चाहता हूँ क्योंकि आप बहुत क्यूट हो, तो आपका बचपन कितना प्यारा होगा। I love you भाई। I love you too Islam Khan भाई। और इस्लाम भाई मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मेरा बचपन की बातें सुनना चाहता हूँ। बचपन की बातें तो बहुत सारी हैं, पर मैं बचपन में बड़ा मतलब अलग सा इंसान हुआ करता था, बहुत ही ज़्यादा इंट्रोवर्ट कह सकते हो, और मेरे ज़्यादा दोस्त नहीं थे। मेरा पहला बेस्ट फ्रेंड ही लाइफ का 9th class में बना था, निखिल। और बहुत ही अलग सा बच्चा था मैं, चुपचाप सा रहता था घर में, थोड़ा सा मतलब एकदम इंट्रोवर्ट, शाय शाय सा। मैं आज तक मेरे को याद नहीं कभी किसी लड़की से मैंने आगे बढ़कर बात करी हुई। मैं बहुत ज़्यादा शाय हुआ करता था, बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीमली, और कुछ ज़्यादा खास क्रिएटिव भी नहीं था, अलग सा ही बच्चा था मैं। फिर और एक और बात थी कि मैं बचपन में बहुत ज़्यादा बीमार पड़ता था, मेरी इम्यूनिटी बहुत कम थी, पता नहीं क्या था, मैं खाना अच्छे से नहीं खाता था वगैरह जो भी था। तो हुआ क्या, 8th class के आसपास, 9th class के आसपास मैंने ना, 9th 10th के आसपास, हाँ, मैंने योग प्राणायाम शुरू किया। और उसके बाद मैंने मेडिटेशन में और डीपली जाता गया जाता गया अपने आप ही, और उसने मेरी लाइफ चेंज कर दी। तो जब से मैंने मेडिटेशन और योग स्टार्ट किया ना अपनी लाइफ में, तब से सब कुछ चेंज हो गया। मैं जो चाहता था मेरी लाइफ में वैसा होने लग गया। मैं चाहता था मैं और क्रिएटिव लिखूँ, मैं और क्रिएटिव लिखने लग गया। मैं चाहता था मैं एकदम हेल्दी रहूँ, कोई बीमारी ना हो, कभी ज़ुकाम वुकाम ना हो, तो एकदम वैसा होने लग गया। तो योग और मेडिटेशन ने मैं कहूँगा कि मेरी लाइफ चेंज कर दी। बहुत ही खूबसूरत चीज़ है, अगर आप अपनी लाइफ में मेडिटेशन और योग इंक्लूड करते हैं तो आप प्लीज़ वो करिएगा। तो ये मेरा एक छोटा सा सजेशन होगा। टीना दास कह रही लव you too much यार, I love you to यार टीना। और आप मैं वापस से कहना चाहता हूँ, इस लाइव चैट में कोई भी आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं, तो आप पूछना चाहते हैं तो आप पूछ सकते हैं। शशांक कह रहे हैं चलो भाई हम तो चले, कि रिप्लाई तो आना नहीं है। जैसे ही आपका कमेंट दिखेगा ज़रूर रिप्लाई आएगा शशांक ब्रो। और पवन तलरेजा कह रहे हैं हेलो हेलो पवन। निष्ठा कह रही मेरे को लगा कि आप जयपुर गए हुए हो तो आओगे लाइव अपनी फैमिली के साथ। नहीं नहीं, मैं मुंबई हूँ। श्वेता श्रीवास्तव कह रहे हैं Mohit please take my name. Hi Shweta. तो आप क्वेश्चन पूछते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखते हैं क्वेश्चन पूछते हैं। क्या ही बोलता हूँ मैं कभी कभी तो भावनाओं में बह के। भावना कटारा का क्वेश्चन है what is the reason of your cute smile. तो मैंने बता दिया है रीज़न ऑलरेडी, क्वेश्चन पूछा किसी ने तो उसका रीज़न मेरे मॉम डैड है। और पारुल प्रजापति कह रहे हैं who is your favourite actor. तो यार मेरे ना फेवरेट एक्टर अभी जो करंट चल रहा है नवाजुद्दीन सिद्दीकी हैं, और मुझे उनकी एक्टिंग बहुत ही ज़्यादा पसंद है। एक हमारे वहाँ शब्द कहा जाता है भतेरी पसंद है, भतेरी मतलब बहुत ज़्यादा। तो मुझे नवाजुद्दीन सिद्दीकी की बातें की एक्टिंग भतेरी पसंद है, मतलब बहुत ही ज़्यादा पसंद है। क्या कहूँ उनका, जब से गैंग्स ऑफ वासेपुर देखे नहीं उनकी मूवी, तब से तो मैं फ़ैन हो गया उनकी एक्टिंग का। वो जिस तरह से डायलॉग डिलीवरी करते हैं, जिस तरह से एक्ट करते हैं, जिस उनके एक्सप्रेशन होते हैं। रमन राघव अभी तक की मेरी उनकी फेवरेट मूवी है। मांझी में जो उनके डायलॉग होते हैं ना, वो तो मतलब किलर है यार। नवाजुद्दीन सिद्दीकी तो अपने अभी फेवरेट एक्टर हैं।
और लिजरानी सिंह कह रहे हाय मोहित जी, होली कैसा रहा? बहुत ही अच्छा रहा लिजरानी, मैंने मुंबई में मेरे जो छोटा भाई है उसके साथ में होली खेली और बहुत ही शानदार मज़ा आया। प्रतीक कह रहे भाई हेयर कट करा लो। नहीं भाई प्रतीक, अभी तो मेरी इच्छा है, मैंने लाइफ में कभी ना मतलब इतने लंबे लंबे बाल नहीं किए हैं, तो मैं चाहता हूँ मेरे अभी तो कितने इतने लंबे बाल हैं, मैं चाहता हूँ ये और लंबे हो जाएं, कम से कम इतने तो हो जाए यार, फिर आएगा मज़ा लाइफ का, कुछ अलग अलग फन होगा लाइफ में। <laughs> हाँ शानदार। तो अभी बाल नहीं कटवाने, बात ही मत करना, मुझे बोलना ही मत कि मोहित बाल कटवा, क्योंकि मोहित नहीं कटवाएगा। हो सकता है वहीं की शूट हो रही हो ना, अभी 10 तारीख को शूट है, 10 मार्च को, तो अगर उसमें लुक की नीड रही तो हो सकता है मैं बाल कटवा लूँ, लेकिन उसके अलावा तो नो चांस ब्रो। तो सुरजीत सिंह कह रहे हैं कैसे हो मोहित भैया? मैं एकदम शानदार हूँ सुरजीत भाई। तो अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, अगर आप क्वेश्चन नहीं पूछ रहे हैं तो अभी तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो था, जो मैंने लास्ट अभी लाइव चैट से 1 घंटे पहले एक पोस्ट करी थी कि लाइव चैट में क्वेश्चंस के आंसर दूंगा, तुम क्वेश्चन पूछो, तो सारे क्वेश्चंस यहाँ पे लोगों ने पूछे हैं। अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछना है जिसका आप चाहते हैं मैं आंसर दूँ तो प्लीज़ अभी आप कमेंट कर सकते हैं लाइव चैट में। तृप्तकीना चक्रवर्ती कह रही हैं कोलकाता कब आओगे? जल्दी ही। पापा कह रहे तुम्हारा नेक्स्ट सॉन्ग कब आ रहा है, कब से वेट कर रही हूँ, तुम आज एक बार वो सॉन्ग सुनाओगे, कृष्णा को जाके कह दूंगी हो मोरे सैया। अच्छा वो सुनना है? अरे यार पापिया, तो अपनी ना यार टेडेक्स टॉक हुई थी अभी थोड़े टाइम पहले, मैंने तुमको बताया भी होगा। ग्रीष्मा कोटा कह रही है स्कूल टाइम की मेमोरेबल याद। ग्रीष्मा ठीक है, क्वेश्चन मुझसे वापस पूछना, पर पहले मैं पापिया वैद्य के क्वेश्चन का आंसर दे देता हूँ। तो उनका क्वेश्चन है तुम्हारा नेक्स्ट सॉन्ग कब आ रहा है, तो जल्दी आ रहा है पापिया, और कृष्णा को जाके कह दूंगी अपना एक बहुत ही खूबसूरत सा सॉन्ग है जो मेरी लाइफ का बहुत ही प्यारा सॉन्ग है, मैं तुम्हें नेक्स्ट लाइव चैट में सुनाऊंगा अच्छे से। तो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन है कि निहारिका श्रीवास्तव का क्वेश्चन है, आप खाने में क्या खाते हो, बड़े स्वीट हो यार, और आपकी वॉइस तो माशाल्लाह लाजवाब है, love you always and be blessed. तो निहारिका thank you यार। और मैं खाने में दाल रोटी खाता हूँ, मेरे को सिंपल खाना बड़ा पसंद है, और Indian food, I just love Indian food. और मुझे चाइनीज़ और ये जो बाहर के जो थोड़े फूड्स है ना, वो पता नहीं क्यों उनका मैं ट्राई ज़रूर करें, पर टेस्ट मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं है। मैं सब तरह की सब्जियाँ खाता हूँ, बैंगन का भरता हो गया, दाल हो गई, लौकी हो गई, तुरई हो गई, सब तरह की आलू हो गया, सब तरह की सब्जियाँ पसंद है अपन को, सिवाय एक सब्ज़ी के जो मेरे दुश्मन लगती है मुझे, भिंडी। मुझे भिंडी बिल्कुल नहीं पसंद है यार, पता नहीं क्यों बचपन से उसका टेस्ट ही समझ में नहीं आता। और ऐसा नहीं होता कि मैं भिंडी दिख गई तो मैं दूर भाग जाऊँगा, खाऊंगा नहीं, मैं टेस्ट ज़रूर करता हूँ, जब भी मेरे सामने आती है तो मैं खाता ज़रूर हूँ। और अच्छा मैं प्योर वेजिटेरियन हूँ, तो प्योर वेजिटेरियन हूँ तो इसलिए सब्जियाँ ही और <laughs> सब्जियाँ फ्रूट्स खाता हूँ, और वही सब है, सिंपल अपना खाते हैं यार, बहुत टेस्टी लगता है मुझे घर का खाना।
और मैं किसी भी रेस्टोरेंट में जाता हूँ ना, मैं सबसे पहले दाल रोटी खाता हूँ, क्योंकि बाहर भी रेस्टोरेंट जाऊँगा ना तो भी दोस्तों से कहूँगा तुम सब खा लो जो खाना है, मैं तो दाल रोटी मंगवाने वाला हूँ, दाल रोटी सब्जी बस। तो ऐसा सब है अपने अपना मामला। तो अनित कुशवाहा कह रहे हैं please post this sketch on your timeline. अरे यार मैंने देखा है पोस्ट, मैं देखता हूँ अंकित भाई एक बार लाइव चैट के बाद में ये। और कोई क्वेश्चन है किसी का? व्यू मोर कमेंट्स में देखते हैं किसी का और भी कोई क्वेश्चन है तो। रोनी दास कह रही हैं इतना क्यूट कैसे? रोनी दास ने कहा इतना क्यूट कैसे? पता नहीं रोनी भाई, देखो <laughs> रोनी मेरे दोस्त, मेरे को पता नहीं आप भाई हो या लड़की हो, सॉरी, लेकिन रोनी दास आपने पूछा इतना क्यूट कैसे, तो भाई देखो साफ साफ सी बात है, ये जो जितनी भी तारीफ़ें होती हैं जितनी भी गालियाँ होती हैं ना, सबका परसेप्शन होता है। किसी को कोई इंसान अच्छा लग सकता है, किसी को वही इंसान इतना गंदा लग सकता है जिसकी कोई हद नहीं। तो ये सारा का सारा आपका परसेप्शन है। आपको पसंद आया, आपको कोई प्यार लगा, आपको कोई क्यूट लगा, तो वो आपका नज़रिया है, आपकी क्यूटनेस, आपकी अच्छाई है, और सामने वाले में ऐसा शायद कुछ नहीं होगा। तो ये it is just a thing about perception, how do you perceive people. Salisha Roy Patra कह रही हैं आपके कॉलेज टाइम कैसा था? कॉलेज लाइफ का सबसे बेस्ट मेमोरी शेयर करो प्लीज़। कॉलेज लाइफ मेरी बहुत शानदार थी सलीशा, और कॉलेज लाइफ का सबसे बेस्ट मोमेंट मैं कह सकता हूँ कि मेरे फर्स्ट ईयर में दो बेस्ट मोमेंट्स है, मैं लास्ट वाला शेयर करता हूँ। तो जब मेरे कॉलेज में बहुत परफॉर्म करता था, मुझे परफॉर्म करने से स्टेज से बहुत ही ज़्यादा प्यार है। तो मैंने ना मेरे कॉलेज के हर एक फंक्शन में परफॉर्म किया है, भले ही वो फेयरवेल हो, टीचर्स डे हो, चाहे कॉलेज का एनुअल फेस्ट हो, तो हर एक फेस्ट में मैंने परफॉर्म किया क्योंकि मुझे परफॉर्म करना बहुत ज़्यादा पसंद था। तो मेरे जो लास्ट परफॉर्मेंस थी ना मेरे कॉलेज में, रॉ स्टार से पहले की बात है, तो मेरा फेयरवेल परफॉर्मेंस था और मेरा लास्ट परफॉर्मेंस था। और मेरे यार बड़े प्यारे से मेरे कॉलेज के दोस्त थे, बहुत प्यारे से मेरे कॉलेज के सारे स्टूडेंट्स थे। मैं एक गाना तो हर बार गाते ही गाता था, चौधरी, भले वो एक ही गाना गाना हो लेकिन मैं चौधरी गाना तो गाता ही गाता था मेरे कॉलेज में। तो जब मेरा लास्ट परफॉर्मेंस था ना कॉलेज में, तो मैंने चौधरी गाया था और भी कुछ गाने गाए थे। और मेरे पूरे सारे दोस्तों ने, एमिटी के जितने भी सारे दोस्त थे, क्योंकि मेरा पूरा जो कॉलेज था ना वो मेरा पूरी फैमिली थी। ऐसा नहीं कि मैं सिर्फ बायोटेक्नोलॉजी में मैं पढ़ता हूँ तो सिर्फ मेरे क्लास के दोस्त मेरे दोस्त हैं या सिर्फ मेरे जूनियर मेरे दोस्त हैं। हर कॉलेज के, मेरा तो लगता है मेरे पूरा कॉलेज मेरी फैमिली है और सब मुझे बहुत प्यार करते थे और मैं सबको बहुत ज़्यादा प्यार करता था। तो अगर मेरे कोई भी कॉलेज के दोस्त हैं वो देख रहे हैं एमिटी के, तो बहुत बहुत thank you यार, आप आप सब ने जितना सपोर्ट किया, आप सब ने जितना प्यार किया ना, उसकी वजह से ही मैं कुछ मतलब करने का सोच भी पा रहा हूँ यहाँ मुंबई में। तो आप सबका बहुत बहुत सपोर्ट रहा है, तो बस thank you so much मेरे जितने भी एमिटी के दोस्त हैं उन सबको, और बहुत प्यार है। तो जो मेरी लास्ट की जो परफॉर्मेंस थी ना फेयरवेल वाली, तो उसमें उन सब ने मुझे मेरी परफॉर्मेंस के बाद में स्टैंडिंग ओवेशन दिया था, और वो मैं कभी मोमेंट नहीं भूल सकता हूँ जब पूरी ऑडियंस मेरे लिए खड़ी हो गई थी। और बहुत बड़ी बात थी यार मेरे लिए यार, बहुत बड़ी बात कि जब आपके कॉलेज के सारे लोग आपके लिए ऐसे खड़े हो जाते हैं, अरे यार बड़ा दिल खुश हुआ था मेरा। तो वो मेरा कॉलेज का सबसे अच्छे मोमेंट्स में से एक था, और जो मुझे अभी याद आ रहा है, वैसे तो बहुत सारे हैं। मुदलियर दीपिका कह रहे हैं हाय हाय मुदलियर। निष्ठा चौधरी कह रहे हैं MG which songs you like most, Hindi English और एनी अदर। यार मुझे ना हर तरह के Songs बहुत पसंद है। मुझे हिंदी गाने भी उतने पसंद है जितने मुझे इंग्लिश सॉन्ग पसंद है। मैं ब्रूनो मार्स का बहुत ज़्यादा, बहुत ही बड़ा वाला फ़ैन हूँ। मुझे ट्रैप म्यूज़िक और जो EDM है वो भी बहुत पसंद है। तो मुझे हर तरह का म्यूज़िक पसंद है, भले वो हिंदी हो इंग्लिश हो, उससे फ़र्क नहीं पड़ता, बस गाना होना चाहिए, म्यूज़िक होना चाहिए और वो मेरे दिल को पसंद होना चाहिए। तो ऐसा सब है। आकाश गोस्वामी कह रहे हैं हेलो हाय आकाश। अच्छा, आपका और भी कोई भी क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मेरे इस तरफ वाले जितने भी क्वेश्चंस थे पोस्ट वाले वो शायद ख़त्म हो चुके हैं, उनमें और कुछ ऐसे क्वेश्चंस नहीं थे, तो आप मुझे अभी पूछ सकते हैं। और गौतम दास कह रहे हैं कि क्या आपकी कोई गर्लफ्रेंड है? आपका गाना सुन, अरे यार मैं कमेंट नहीं पढ़ पाया उनका। आपका गाना सुन, आपका सुन के लगता है कि कोई ना कोई ज़रूर होगी जिसको याद करके आप अपना स्वीट लव सॉन्ग गाते हो। अरे यार तो भाई सच बात तो ये देखो कि मेरी लाइफ में ना प्यार से ज़्यादा, प्यार तो खैर है ही, लेकिन मेरे को इंस्पायर करने वाले लोग ना बहुत पसंद है। ऐसा है, ऐसा ऐसा कुछ है, बड़ी इंटरेस्टिंग सी चीज़ है मेरे लिए, तुम्हारे लिए होगी नहीं होगी पता नहीं, मैं तुमको बताता हूँ कि मेरे साथ हर किसी का अपना फंडा होता है कि प्यार होता है तो ऐसा होता है, ये होने लग जाता है लाइफ में, वो होने लग जाता है। मेरे साथ क्या होता है, मुझे अगर किसी से कैसे डिफरेंस पता चलता है कि आपको किसी इंसान से अट्रैक्शन है कि लव है, मेरी लाइफ का बता रहा हूँ फंडा। तो जब मुझे अट्रैक्शन होता है ना तो ठीक है, कोई लड़की बहुत ब्यूटीफुल है, हॉट है, पसंद आ गई, ठीक है, अट्रैक्शन है, she is nice, she is good. But वो प्यार का पता चलता है जब उसके लिए गाने बनने लग जाते हैं, जब अपने आप ही मैं कुछ नहीं कर रहा था और मैं उसके बारे में सोचता हूँ और अपने आप उसके लिए कुछ गाना बनने लग जाता है। तो मेरी लाइफ में इसको एक इंग्लिश वर्ड है म्यूज़ या इंस्पिरेशन या म्यूज़ कह सकते हैं इसको, बहुत ही ब्यूटीफुल सा वर्ड है। जब किसी आर्टिस्ट की कोई इंस्पिरेशन होती है, लवर होती है कोई, तो उसकी म्यूज़ होती है, उसकी इंस्पिरेशन होती है, तो उसके लिए वो अपना आर्ट बना सकता है, आर्ट क्रिएट कर सकता है। तो मेरी लाइफ का जो मेरी लाइफ में ऐसे 4 या 5 म्यूज़ेस रहे हैं या इंस्पिरेशंस रही हैं जिनसे मैं बहुत ज़्यादा प्यार करता था और उनको सोच कर मैंने बहुत सारे गाने बनाए हैं। अराउंड 400, 500, 600 गाने अपन बना चुके हैं अभी तक, और वो सारे आने वाले हैं तुम सबके लिए, तुम सबको सुनाने वाला हूँ। तो ऐसा सब है गर्लफ्रेंड का किस्सा। तो गर्लफ्रेंड नहीं कह सकता हूँ, लेकिन हाँ इंस्पिरेशन मेरी लाइफ में अभी बहुत सारी हैं, तो उन सबसे इंस्पायर होकर मैं गाने बनाता हूँ। निकिता लुहेरे कह रहे हैं हेलो जान, हाय निकिता। प्रिया गिल कह रही है हाय मोहित, हाय प्रिया। वाह, अभी पहली बार मैंने हाय ऐसे किया है पूरी लाइव चैट में, नहीं तो हर बार बातों से ही ऐसे मुंह से ही हाय कह देता हूँ मैं, हाय। सम्मी सनम कह रहे हैं दाढ़ा we I love your style दादा भाई, thank you यार। पूजा कंतोदे कह रहे हैं हाय मोहित। अच्छा, राधा आनंद कह रहे हैं सम पीपल डीमोटिवेट मी। अच्छा राधा, ऐसा क्यों? यार डीमोटिवेट तो नहीं कह सकता मैं, आपको यही कह सकता हूँ कि हर लोग ना अपना अपना परसेप्शन आप पर थोपेंगे लाइफ में। मुझे ये बहुत लोगों ने कहा था कि मतलब तू म्यूज़िक नहीं कर सकता और तू लायक नहीं है इस फील्ड के, पर इसको डीमोटिवेट करना नहीं कहूँगा मैं। उन्होंने जो भी किया मेरी लाइफ में, आज मेरे को गाली भी पड़ी है ना मेरी लाइफ में, 10,000 हज़ारों गालियाँ भी पड़ी हैं, उनकी वजह से भी मैं आज म्यूज़िक कर रहा हूँ, और जो हज़ार अच्छाइयाँ भी किसी ने बोली उसकी वजह से मैं म्यूज़िक कर रहा हूँ। तो लाइफ में मुझे ऐसा लगता है आपको कोई डीमोटिवेट या मोटिवेट नहीं करता है, वो तो बस आपको बात बोलता है। अब आपके ऊपर है कि आप उस बात को किस तरह से लेते हो, क्या आप उस बात को आप किस अंदाज में आपने लिया है। तो मेरे को कभी किसी ने कहा ना कि तू गंदा गाता है, तो मैं सोचता हूँ ठीक है यार गंदा गाता हूँ लेकिन गाना पसंद है इसलिए गाऊंगा, या किसी दिन अच्छा भी गा लूँगा। तो ये आपके ऊपर है कि आप सामने वाला सिर्फ आपको बात कहेगा, आपके ऊपर है कि आप उससे मोटिवेट हो रहे हो या आपसे डीमोटिवेट हो रहे हो। तो हिमानी बोहरा कह रही है my first live chat with you on FB। नमस्ते हिमानी, आपका बहुत ज़्यादा welcome है जी, और बहुत ही अच्छा लगा आपकी लाइव चैट है। और जितने भी लोगों की अभी ये पहली लाइव चैट है उन सबको बहुत ज़्यादा welcome है। जो अपने पहले से अपनी लाइव चैट कर रहे हैं उन सबको भी बहुत ज़्यादा प्यार है, और thank you so much जो अभी तक लाइव चैट पर हैं। आज बहुत ज़्यादा देर हो गई लाइव चैट पर बात करते करते, मुझे क्या बहुत फील आ रही है आज बात करने में, इसलिए मुझे अच्छा लग रहा है यार। ये मुझे बहुत अच्छा लगा है फंडा क्वेश्चंस पूछने का, कि आप क्वेश्चंस पूछते हो ना तो मुझे बड़ा अच्छा लगता था क्यों जवाब देना। तो अब सब अपन ऐसे ही करेंगे, मैं क्वेश्चंस पूछूंगा आपसे, मतलब आप मुझसे क्वेश्चंस पूछना, मैं जवाब देने की कोशिश करूँगा। तो आप प्लीज़ माही कह रहे हैं कब के गाना गाओ ना यार। दार्जिलिंग सॉन्ग में कह रहे हैं आप सच में मेरी मैसेज ना नहीं देख रहे हो? नहीं देखा मैंने अभी भी मैसेज आपका। ईशानी देवनाथ कह रहे मोहित उफ your beard उफ, प्यार हो गया मेरे को। Thank you Ishani, beard से प्यार हो गया आपको। बहुत ही शानदार सी बातें बताओ, आप मुझे और जानोगे तो और प्यार हो जाएगा अगर आपको बियर्ड से इतना प्यार हो गया तो। तो भावना कटार कह रहे हूँ motivated for you for singing.
भाई मुझे सबसे, ओ सॉरी यार, मुझे यार भाई कहने की आदत है, सॉरी यार डियर। तो मुझे बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी बातें कही, और जैसे मैंने आपको कहा कि अपने ऊपर होता है कि आपने कैसे किसी चीज़ को लिया। तो मेरे को याद है सबसे पहले, लेकिन मेरे को किसी ने अप्रिशिएट किया था मेरी लाइफ में, तो मेरा बेस्ट फ्रेंड निखिल था, जो मेरे को कहता था कि भाई तू गाना बड़ा अच्छा गाता है, तू तो उदित नारायण जैसा गा सकता है, गाता है, ऐसा कहता था मुझे। क्योंकि मैं एक गाना बहुत गाता था उस टाइम पे जब मैंने 10th में शुरुआत करी थी गाने की, यूं ही चला चल रही और ये तारा वो तारा हर तारा, स्वदेश मूवी का, जो दोनों उदित नारायण जी ने गाए। तो है ना, मुझे बड़े पसंद थे Songs, और उसने मुझे सबसे पहले अप्रिशिएट किया, और उसके वजह से शायद मुझे कहीं ना कहीं लगा कि यार मैं सिंगिंग कर सकता हूँ लाइफ में। अनीशा वी कह रही हैं हाय, आप बताइए कि आप अभी किसी के साथ रहते हो? अगर घर से दूर रहते हो तो क्या अपनी मम्मी जी को मिस करते हो? मम्मी जी की कौन सी बात मिस करते हो? अरे यार मम्मी जी की तो कोई बात नहीं, मैं उनको पूरा ही मिस करता हूँ। और हाँ मैं मिस करता हूँ। हाँ मेरे छोटे भाई के साथ में मैं यहाँ मुंबई रहता हूँ अभी इस टाइम पे तो, और हम दोनों, मेरा छोटा रियल ब्रदर जो रोहन, हम दोनों ही साथ में रह रहे हैं, तो उसकी वजह से घर जैसा लगता भी है और घर जैसा नहीं भी लगता कि मॉम और डैड वहाँ पर हैं और मेरी बहन पौंडीचेरी में है। आरशी कह रहे हैं you know I love your beard, that's why मैं अपने को भी शेव नहीं करवाने देती, अपने शायद अपने बॉयफ्रेंड के लिए कह रही हूँ वो। अच्छा बढ़िया यार, जैसी उसकी इच्छा यार उसकी, चलो ठीक है जैसी तुम्हारी इच्छा, ये भी सही बात है। अगर आपकी चल रही है तो चलाओ भाई, नहीं चल रही तो कोई दिक्कत नहीं, उसको अपनी मर्जी का करने दो। शानदार। नन्नी राज कह रहे हैं hi Mohit, love you, I love you too Nanni. और अभी आप वापस रिपीट करना चाहता हूँ, अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है जो भी आप मुझसे पूछना चाहते हैं तो आप प्लीज़ पूछ सकते हैं और मैं उसका जवाब देने की पूरी कोशिश करूँगा। प्रिंस कह रहे हैं फिर मुझे से पुकार तू मेरा फेवरेट सॉन्ग है, thank you thank you. और इसका सारा क्रेडिट जाता है कुणाल भैया को, रैपर या वालम भैया को, संजना शर्मा को, उनकी पूरी टीम को, जिन सब ने पूरा गाना बनाया। ये मेरा अकेले का गाना नहीं है, मैंने तो सिर्फ आवाज़ दी है और एक्ट किया है। गरिमा बोहरा कह रही हैं, बोथरा कह रही हैं who is your favourite song with which include inner voice. Inner voice मैं समझा नहीं आपका क्वेश्चन, पर अगर आप मेरा फेवरेट सॉन्ग पूछ रहे हैं तो मेरा फेवरेट सॉन्ग भी चेंज होता रहता है। फ़िलहाल मेरा जो अभी फेवरेट सॉन्ग है वो है आज से तेरी सारी गलियां मेरी हो गई, जो पैडमैन मूवी का सॉन्ग है। मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है ये गाना। कि आज से तेरी सारी गलियां मेरी हो गई, आज से मेरा घर तेरा हो गया, वो तेरे कांधे का जो तिल है, वो तेरे सीने में जो दिल है, वो तेरी बिजली का जो बिल है, आज से मेरा हो गया। वो मेरे ख्वाबों का अंबर, वो मेरी खुशियों का समंदर, हो मेरे पिन कोड का नंबर, आज से तेरा हो गया।
तो ये गाना अभी मेरा फेवरेट चल रहा है। माही कह रहे हैं क्या आप अपनी कैप हटाकर अपने हेयर दिखा सकते हो? यार अभी मेरे बाल बहुत ही गंदे हैं तो मैं अभी दिखाना तो नहीं चाहता हूँ, लेकिन कभी कभी मैं बिना कैप के भी लाइव चैट करता हूँ और कभी कैप के साथ में भी। जब बाल इस लायक होते हैं कि मैं दिखा सकता हूँ तुम सबको, तो मैं विदाउट कैप भी लाइव चैट करता हूँ। <laughs> तो डिपेंड करता है मेरे बाल किस तरह के हैं इस टाइम पे। श्रद्धा पारगी कह रहे हैं I just love your voice. Thank you Shraddha, thank you so much. Akanksha कह रहे हैं नाइस सॉन्ग मोहित जी। <laughs> काश मेरा गाना होता। मुझे कई बार ऐसे लगते हैं बहुत सारे गाने कि काश ये मैंने बनाए होते, मैंने लिखे होते हैं। उनमें से एक सॉन्ग ये भी है, ये बहुत ही खूबसूरत गाना है यार। दिल सा राजपूत, गलत fame favourite song Mohit sir, thank you. Priya Gill कह रहे हैं आपको कोई पंजाबी सॉन्ग आता है? बिल्कुल प्रिया, और मेरे को एक गाना बड़ा पसंद है वो अभी पंजाबी कि अरे यार वो बहुत प्यारा सॉन्ग है, मैं एकदम से याद नहीं आ रहा, लेकिन पंजाबी सॉन्ग मुझे बहुत सारे आते हैं और अभी अगर जो याद है तो वो मैं एक गाना आपको बता सकता हूँ।
तेरे बिन,
गिटार पे गाऊँ थोड़ा सा।
हाँ जिवे रुकिया सी तू जरा, नहीं भुलना मैं सारी उम्र, जिवे अखियां से अख चुरा, रोवेगा सानू याद कर।
अरे यार थोड़ा आवाज़ का कुछ लोचा हो रहा है अभी, कोई ना।
तेरे बिन सानू सोनिया कोई होर नहीं लभना, जो देवे रूह नूं सकून, ने चुके जो नखरा मेरा।
तो ये पंजाबी सॉन्ग मुझे बहुत पसंद है, रब्बी शेरगिल जी का सॉन्ग है और ये मेरे फेवरेट सॉन्ग में से एक है लाइफ के। गीतिका कह रही है और voice is awesome, thank you Geetika. और तान्या कह रही है हेयर कट करवा लो नहीं तो कट्टी। नहीं नहीं तान्या, नहीं करवाने वाला मैं तो, नहीं करवाने वाला। अंकित अग्रवाल कह रहे हैं thank you Ankit, thank you so much. Rakhi कह रहे हैं I love this song very much, me too, me too यार। प्रदीप कह रहे हैं अकेले आ गए ब्रो प्लीज़ एक बार।
अकेले आ गए थे हम तो बिन बुलाए, सीने से लगे जो माँ के तो संवर गए, संवर गए।
संवर गए, संवर गए, संवर गए। गरिमा कह रही है who is the person who inspired you. तो गरिमा एक इंसान नहीं है, मुझे मेरी लाइफ में बहुत सारे लोगों ने इंस्पायर किया है और फ्रैंकली कहूँ तो सबने इंस्पायर किया है। सबने, जितने भी लोग मेरी लाइफ में आज तक आए हैं ना, उन सब ने किसी ना किसी तरह से मुझे इंस्पायर किया ही किया है। तो मेरी कोई एक इंस्पिरेशन नहीं है, मेरा कोई एक रोल मॉडल नहीं है, मेरे बहुत सारे रोल मॉडल्स और बहुत सारे इंस्पिरेशन है। तो ऐसा सब है। तृप्तिजा चक में कह रहे हैं I love this song, thank you Tripita. तो मेरे स्वीट हार्ट्स और जितने भी लोग अभी तक लाइव हैं उन सबको बहुत बहुत thank you है लाइव रहने के लिए, लाइव आने के लिए। और जितने भी लोग अभी लाइव इस लाइव चैट को देखेंगे बाद में, उन सबको ऑलरेडी बहुत बहुत thank you है कि आपने अगर इस इतनी टाइम तक लाइव चैट देखा है, अभी कितना 34 मिनट्स हो चुके हैं, तो उसके लिए बहुत बहुत thank you. अभी टाइम है मेरे जाने का, तो प्लीज़ टेक केयर और I love you and thank you so much for being here, being with me. And I hope that मेरे सॉन्ग से, मेरे पोएट्री से और मुझसे मैं जितना आपको दे सकता हूँ मेरी लाइफ में, मैं उतना आपको चीज़ें दे पाऊँ। और बस यही मेरी इच्छा है कि मैं पूरे जितना भी मैं हूँ, जितना भी मैं खुद हूँ, जितना भी थोड़ा बहुत हूँ, जितना भी हूँ, मैं वो पूरा का पूरा आपको दे पाऊँ, भले वो Songs के ज़रिए हो, भले वो पोइट्री के ज़रिए हो, भले वो किसी भी तरह से हो। तो I just want to give all myself to you and thank you so much for being here with me. I love you. Please take care and take care. Bye.